hello friends, मैं डॉक्टर नीलम आपका अपनी चैनल study and research में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो है भक्ति एवं सूफी आंदोलन और इसके दो पार्ट में पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ और ये पार्ट थ्री है। जिन व्यूअर ने अभी तक ये नहीं देखा है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको प्लेलिस्ट मैंने बना दिया है, प्लेलिस्ट के साथ वहाँ पे लिंक दिया हुआ है, लिंक के माध्यम से आप सारे के सारे वीडियोस देख सकते हैं। इस तरह का वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आसानी से आपको मोबाइल पर मिल सके। क्वेश्चन नंबर 96 तक हमने 95 तक सॉरी हमने सॉल्व किया था, आज हमें 96 से सॉल्व करना है। कृष्ण के जीवन पर, परक प्रेम वाटिका काव्य की रचना की थी, तो ये रचनाकार थे रस खान। सी ऑप्शन हमारे इसमें करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 97, किस भक्त संत के शिष्यों के प्रयास से वृंदावन एवं तीर्थ स्थल हो गया? तो ये थे चैतन्य महाप्रभु। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान गुरु नानक का जन्म स्थल था? तो गुरु नानक का जो जन्म स्थल था वह था ननकाना। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। निम्न में से कौन महानुभाव सम, महानुभाव संप्रदाय का संस्थापक था? तो ये है ऑप्शन, तो इसमें हो जाएगा चक्रधर। बी ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, गुरु नानक ने अपना उत्तराधिकारी किसे नियुक्त किया? तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा वो हो जाएगा गुरु अंगद। फिर से एक बार देख लेते हैं, गुरु नानक ने अपना उत्तराधिकारी किसे नियुक्त किया था? तो गुरु अंगद को नियुक्त किया था। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हुजूर साहब का गुरुद्वारा किसकी याद में बना था? तो ये बना था गुरु नानक की। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद है, निम्न में से किस भक्त संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया? तो हिंदी का प्रयोग करने वाले थे रामानंद। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से किसने अपने उपदेश में समाज एवं परिवार के लिए महिलाओं के महत्व को पहचाना? तो गुरु नानक होंगे। ये ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। मध्यकालीन भारत के निम्न में से किस संत का जन्म प्रयाग में हुआ? तो प्रयाग में जन्म हुआ था रामानंद का। बी ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट हो जाएगा।
कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति को उसका धर्म, संप्रदाय या जाति ना पूछे, यह कथन है। तो ये स्टेटमेंट जो दिया गया है, ये दिया गया है रामानंद के द्वारा। यह कथन किसका है? ईश्वर मनुष्य के गुणों को देखता है, उसकी जाति को नहीं। दूसरे संसार में कोई जाति नहीं है। तो ये था रामानंद का स्टेटमेंट। बी डी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। रैदास, सेन, कबीर किसके अनुयायी थे? तो रामानंद के अनुयायी थे। डी ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट होगा। निम्न में से किसने संन्यास नहीं लिया था? तो संन्यास न लेने वाले थे चैतन्य और वल्लभाचार्य। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ईश्वर केवल मनुष्य के सद्गुण को पहचानता है और उसकी जाति नहीं पूछता। आगामी दुनिया में कोई जाति नहीं होगी, यह सिद्धांत किस भक्त संत का है? तो नानक का है। सी ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से किसने कभी संन्यास ग्रहण नहीं किया था? तो संन्यास कभी नहीं ग्रहण किया था तो वो हो जाएँगे वल्लभाचार्य। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से किसने कभी संन्यास नहीं ग्रहण किया? वापस वही रिपीट है, तो वल्लभाचार्य, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से पुष्टि मार्ग के आचार्य कौन थे? पुष्टि मार्ग के आचार्य वल्लभाचार्य थे। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पुष्टि मार्ग के दर्शन का प्रारंभ किसने किया? तो ये प्रारंभ करने वाले थे वल्लभाचार्य। ए ऑप्शन करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से कौन सा निर्गुण भक्ति संत नहीं था? निर्गुण भक्त संत नहीं था, वो था शंकर देव के निर्गुण भक्त के नहीं थे, बाकी सभी निर्गुण के थे, रैदास, दादू और धन्ना। निम्नलिखित में से किसका निधन वाराणसी में हुआ था? तो वल्लभाचार्य का निधन वाराणसी में हो गया था। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। असम एवं कूच बिहार में वैष्णव धर्म का प्रवर्तक किसने किया, यानी फैलाया था किसने? तो ये हो जाएँगे शंकरा शंकर देव। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सुप्रसिद्ध मध्यकालीन संत शंकर देव संबंधित थे, तो वैष्णव संप्रदाय से बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से कौन सा एक वैष्णव संत कीर्तन घोषा का रचयिता था? तो ये थे श्रीमद शंकराचार्य। बी ऑप्शन करेक्ट होगा। काम रूप में वैष्णव धर्म का किसने परिवर्तन किया?
तो शंकराचार्य ने किया था। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तुलसीदास किसके समकालीन थे? तो तुलसीदास अकबर और जहांगीर के समकालीन थे। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना किसके काल में किया? तो इसकी रचना हुई थी अकबर के काल में। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से कौन वकारी संप्रदाय का संत था? तो वकारी संप्रदाय के संत थे नामदेव। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एक मिनट, हाँ, क्वेश्चन नंबर 123, निम्न में से कौन सी रचना संत तुलसीदास की नहीं है? तो साहित्य रत्न ये नहीं है, बाकी गीतावली, कवितावली, विनय पत्रिका ये तुलसीदास द्वारा रचित ग्रंथ है। आगे चलते हैं। महाराष्ट्र में वकारी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो महाराष्ट्र की बात कर रहा है तो हो जाएंगे तुकाराम। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। वकारी संप्रदाय के प्रमुख देवता हैं तो विट्ठल, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। विष्णु के रूप बिठोवा, विठोबा की उपासना प्रचलित थी तो महाराष्ट्र में ए ऑप्शन हमारा, एक मिनट, हाँ ए ऑप्शन इसमें हमारा करेक्ट हो जाएगा। महाराष्ट्र में वकारी पंथ की स्थापना किसने की? तो बी होगा तुकाराम, ये पहले भी रिपीट हो चुका है। आगे चलते हैं। सभी भक्त तथा सूफी संत ने मानवता पर बल दिया, मानव, मानव कल्याण के लिए कोशिश की। फिर क्वेश्चन नंबर 129, विठोबा उपासना लोकप्रिय थी तो महाराष्ट्र में डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भक्ति आंदोलन को प्रारंभ किया था तो अलवर संतों द्वारा प्रारंभ किया गया था, ए ऑप्शन करेक्ट है। इसके बाद है सभी भक्त संतों के मध्य एक समान विशेषता थी कि उन्होंने अपनी वाणी को उसी भाषा में लिखा जिसे उन, उनके भक्त समझते थे, यानी ए ऑप्शन सरल करके उसका प्रचार किया था, तो ए ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट हो जाएगा। भक्त संस्कृति का भारत में पुनर्जन्म हुआ, तो पुनर्जन्म हुआ सोलहवीं, पंद्रहवीं, सोलहवीं शताब्दी ईस्वी में। भक्त आंदोलन का प्रादुर्भाव हुआ था, कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था दक्षिण भारत से।
ये हो जाएगा दक्षिण भारत से, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। रामानुज ने निम्न पर बल दिया, तो भक्ति पर बल दिया, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सिद्धांत रामानुज दर्शन का है? तो ये सिद्धांत होगा ऑप्शन बी, जीव मोक्ष के बाद भी ईश्वर से अपना स्वतंत्र अस्तित्व रखता है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे है क्वेश्चन नंबर 136, निम्न में से कौन सोलहवीं शताब्दी में कर्नाटका में दासकूट आंदोलन से संबद्ध था? तो ये हो जाएगा पुरंदर दास, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन द्वैत मत के समर्थक थे? तो द्वैत मत के समर्थक थे माधव, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भक्ति आंदोलन के निम्नलिखित भक्ति आंदोलन के निम्नलिखित नायकों में से कौन इस्लाम से प्रभावित था? तो नामदेव प्रभावित था, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तर तरना तारन नामक नगर की स्थापना करने वाले सिख गुरु कौन थे? तो ये थे Guru Arjun Dev, B option correct हो जाएगा। निम्नलिखित भक्ति मार्गी संतों में से कौन मोची था? रैदास, जो कि एक मोची थे। निम्न में से किसका संबंध वेदांत दर्शन के साथ नहीं है? तो नहीं है वो हो जाएगा अभिनव गुप्त का, बाकी सभी का वेदांत दर्शन से संबंध था, जैसे कि शंकराचार्य, रामानुज और माधव। भ्रमर गीतों का रचनाकार कौन है? तो Surdas, C option is correct. चौरासी वैष्णव की वार्ता का लेखक कौन था? तो विट्ठलनाथ, ये हो जाएंगे, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मलुक दास एक संत थे, मलुक दास एक संत कवि थे, तो कड़ा के डी ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से द्वैत वेदांत के अनुसार किसके द्वारा मुक्ति प्राप्त की जा सकती है? तो इसमें ऑप्शन ए होगा, ज्ञान के द्वारा, ज्ञान के द्वारा मुक्ति प्राप्त की जा सकती है। संकलित काल की दो प्रमुख मुद्राओं का पता निम्नलिखित कूट से कीजिए। तो इन कूटों के द्वारा हमें बताना है, तो ऑप्शन हो जाएगा हमारा डी करेक्ट हो रहा है, टू और फोर जीतल और टंका।
ये संतकालीन मुद्राएं हैं। तो यहाँ हमारा जो है टॉपिक वो पूरा कंप्लीट होता है। कल हम नए टॉपिक पर स्टडी करेंगे। और इस तरह का वीडियो फ्रेंड्स पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि इस तरह का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आसानी से आपको मिल सके। और फ्रेंड्स अगर आप न्यू व्यूअर हैं और ये सीरीज़ नहीं देखी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ practice set बी के नाम से प्लेलिस्ट बना है और लिंक दिया है। लिंक को दबाने पर आप पूरे के पूरे सारे वीडियोस जो सीरीज़ में मैंने इसे कराया है एंशिएंट हिस्ट्री का और फिर अभी इस समय मिडवल हिस्ट्री चल रहा है, तो ये सारे वीडियोस आप देख सकते हैं। तो okay friends, take care and bye bye.